राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। तो चलिए, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बच्चों की पसंद का एक बहुत ही बढ़िया नाश्ता, ठीक है ना, एकदम क्रिस्पी करारा करारा, जिसके लिए हमें ज़रूरत होगी आलू की। तो यहाँ पर ये मैंने आलू ले लिए हैं और आलू को छील लिया है, छील के इनको पानी में डाल लिया है। उसके बाद मैं ये चॉपर लेके आ गई हूँ और इसमें ये इस तरीके का ब्लेड लगा लिया है और आलू को इस तरीके से उठाएँगे और इसके हम लच्छे काटना शुरू कर देंगे। अच्छा, मैं आपको एक बात और बता दूँ, अगर आपके पास इस तरीके का चॉपर नहीं है तो आप इनको हाथ से भी बारीक बारीक कट कर सकते हैं। वैसे ये चॉपर नॉर्मल मार्केट में मिल जाता है आसानी से, कहीं भी मतलब क्रोकरी की दुकान पे जाइए और दो सौ ढाई सौ रुपये का मिल जाएगा। इसमें बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, आप इससे बहुत सारे नाश्ते बना सकते हैं अलग-अलग तरीके के। तो देखिए, इन लच्छों को मैंने पानी के अंदर ही काटा है। इसकी जो मतलब चॉपर की जो डब्बी थी ना, इसमें मैंने ठंडा पानी डाल लिया था। उसके बाद यहाँ पर ये मैंने लच्छे काटे हैं। पानी के अंदर इसलिए काटे जाते हैं ताकि ये लच्छे आलू हमारे काले ना पड़े। चलते पानी में चार से पाँच बार मैंने इनको अच्छे से धो लिया है और एक मैंने ये टॉवल ले लिया है। और ये हमारा बाथ टॉवल नहीं है, ये धुला हुआ बिल्कुल साफ़ सुथरा टॉवल है जिस पे मैं ये लच्छे फैला रही हूँ। इनको हमें आठ से दस मिनट के लिए फैला देना है ताकि इनका मॉइस्चर सूख सके। तो चलिए कढ़ाई में तेल डाल देते हैं और इनको मैं सरसों के तेल में ही बना रही हूँ क्योंकि ज़्यादा करके हम सरसों के तेल का इस्तेमाल ही करते हैं। और यहाँ पर इनका मॉइस्चर सूख चुका था, मैंने इनको एक बाउल में निकाल लिया है। तेल का टेम्प तेल का टेम्परेचर जब भी एकदम हाई हो जाएगा तो हम यहाँ पर इस तरीके से लच्छों को डाल देंगे। जैसे ही हम यहाँ पे लच्छों को डालेंगे तो इनमें बहुत तेज़ी से एक उबाल सा आता है, बबल बनते हैं और तेल बाहर निकालने के चांस भी बहुत ज़्यादा बन जाते हैं। इसीलिए आपको यहाँ पे थोड़े डालने हैं और थोड़ा सा सेफ्टी से ही डालने हैं। और करीब इनको पाँच से छः मिनट के लिए मतलब उलटते और पलटते हुए अच्छा सा क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। तो जब ये सीख जाते हैं ना, एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी से करारे से बोलने लगते हैं और इनके झाग सारे ख़त्म हो जाते हैं, ऊपर से तैर के ऊपर को भी आने लगते हैं। अच्छा, एक बात मैं आपको और बता देती हूँ, इससे पहले आपको आपके कमेंट्स वगैरह आए। ये लच्छे आपको एकदम मतलब वाइट कलर के नज़र आ रहे हैं, इन पर कोई भी दाग धब्बा नहीं है और बिल्कुल करारे करारे भी बने हुए हैं। ये होते हैं आलू के वजह से। अगर आपके आलू बहुत अच्छे हैं, खासकर जो चिप्स होना के आलू है, तो लच्छे आपके एकदम सफ़ेद सफ़ेद बनेंगे और मुलायम भी नहीं बनेंगे, एकदम क्रिस्पी बनेंगे। अगर आलू के अंदर मिलावट होगी तो कोई कोई लच्छा क्या होगा ना, लाल भी हो जाएगा और हो सकता है कोई कोई सॉफ्ट भी रह जाए, मुलायम सा भी हो जाए। तो यहाँ पर ये सारे लच्छे बना के तैयार कर लिए हैं मैंने, दो बैच में बने हैं और ये तोड़ के मैं आपको दिखा रही हूँ और साथ में इनकी आवाज़ भी आपको मैं सुनवा रही हूँ। देखिए, मतलब जैसे मैं इनको तोड़ रही हूँ ना, इस तरीके से टूट रहे हैं और जो इनमें तेल भी नहीं भरा है, जैसे घर में कोई चीज़ बनाते हैं ना, तेल तेल सा भर जाता है, ऐसा भी नहीं भरा है। चलिए आवाज़ सुनवाती हूँ। तो सुन लिया ना आवाज़ आपने, वास्तव में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे। इनमें बस हल्का सा नमक लगा के अपने बच्चों को दे दीजिए, उनको बहुत पसंद आएंगे।